दोस्तों जब भी हम बात करते हैं इलेक्टिक टू विलर की तो यहां पे सबकी चोईज, बजट और नीड अलग-अलग होती है तो अगर आपकी नीड और रिकॉर्मेंट काफी लो है और आप नहीं चाहते कि आप ज्यादा इंवेस्ट करें किसी इलेक्टिक स्कूटर में तो नाम है Ampere V48 तो यहां पर लाइट वेट यूज के लिए लाइट वेट से मतलब मेरा यह है जैसे कि आपको 2-3 किलोमीटर दूर मार्केट जाना है बच्चे बगर का टूशन चोड़ना या बच्चा खुद टूशन लेके जाना चाहता है तो उस यूज के लिए काफी ठीक रहेगा और दोस्तों यह हाल फिलाल में इंडिया का सबसे चीपेस इलेक्टिक स्कूटर है तो Ampere V48 की मैं बात करूँ तो यहां पर यह तीन कलर में अवेलेबल है ब्लैक रेड और ग्रे देखने में इसकी लुग काफी बेसिक है और जैसी की प्राइज है बात कर इसकी स् कि लेड एसिट मिलती है 50 किलो मेटर की टॉप स्पीड इसकी 25 किलो मेटर पर आर है लोड कपैसिटी 100 किलो की है जो मोटर इसमें लगाई है वो है 200W की BLDC मोटर स्कूटर का खुद का वजन है 66 किलो इसकी वारंटी की तो मोटर कंट्रोलर चार्जर इन सब पे एक साल की वार वारंटी है लेड एसिट में एक साल की वारंटी है करें इसकी प्राइजिंग की तो लीथियम आयन वर्जन है 37,488 रुपे और लेड एसिट बैटरी के साथ है 34,089 अगर हम इनमें डिफरेंस देखें प्राइज का तो वह 2,500 का डिफरेंस है जो कि कोई ज्यादा नहीं है तो इसलिए अगर आप इसे लेने की सोच रहे हो तो लीथियम आयन लेना और मैं अपको हमेशे ही सिजेस्ट करूँगा कि लीथियम आयन बैटरी के साथ स्कूटर लें क्योंकि लीथियम आयन के साथ आपको फायदे मिलते हैं ज्यादा चलती है उसकी चार्जिं साइकल ज् अगर इस स्कूटर के बात करें तो इसकी बैटरी जो लीथियम आयन वाली है वह पांस चे गंटे में चार्ज जाती है और जो लेट एसिड है वह लेती है आट से दस घंटे तो आपको सीधा सीधा दिख रहा होगा दो डाहीजर के डिफिन कोई ज्यादा नहीं है तो दोस् दोस्तो इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आए तो इससे लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ थैंक्स वर वाचिंग गाईज